ये देखिए दोस्तों, कितना टेस्टी और डिलीशियस खस का sharbat हमने बनाया है घर पे। वही मार्केट जैसा कलर, शाइन और वही टेक्सचर। आपको इसे पी के ऐसा फील ही नहीं होगा कि आप घर पे बना हुआ sharbat पी रहे हैं। Hello friends, welcome to sindhi rasoi. Sindhi rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मार्केट जैसे खस सिरप की परफेक्ट रेसिपी। खस का sharbat बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ली है दो कप चीनी। जिस भी कप से आप चीनी मेज़र करेंगे सेम कप से आपको पानी मेज़र करना है। मैंने इसी कप से चीनी ली है तो इसी कप से मैं यहाँ पे पानी ले रही हूँ। पानी हमें चाहिए तीन चौथाई कप, यानी कि एक कप से थोड़ा सा कम हम पानी यूज़ करेंगे। और ये नॉर्मल पानी है, गर्म पानी नहीं है। गर्म पानी हम आगे यूज़ करेंगे, वो मैं आपको बताऊंगी। साथ ही मैंने लिया है आधा छोटा चम्मच ग्रीन फूड कलर, एक छोटा चम्मच खस एसेंस, आधा छोटा चम्मच सिट्रिक एसिड। सिट्रिक एसिड sharbat में प्रिजर्वेटिव का काम करता है और इससे sharbat में हल्की सी खटास आती है। एक चुटकी नमक और छः से सात ड्रॉप हम यूज़ करेंगे केवड़ा एसेंस। आप केवड़ा वाटर भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए हम sharbat बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है एक पैन, इसमें मैं डाल दूंगी एक कप चीनी। अभी हम पूरी दो कप चीनी नहीं डाल रहे हैं, एक कप चीनी मैंने यहाँ पे ऐड की है। साथ ही डाल दिया तीन चौथाई कप पानी, एक पिंच नमक यानी कि एक चुटकी नमक और आधा छोटा चम्मच सिट्रिक एसिड। अभी तक मैंने फ्लेम को ऑन नहीं किया था, अब मैं फ्लेम को ऑन कर रही हूँ। फ्लेम को मैंने ऑन कर दिया है। अब इसे कंटिन्यूअसली चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे बॉयल आने तक हमें पकाना है। चलाना आपको कंटिन्यूअसली है और फ्लेम रखनी है मीडियम हाई, ना ही फ्लेम फुल हाई रखनी है और ना ही लो। लो और हाई के बीच में आपको सेट करनी है अपनी गैस की फ्लेम। ये देखिए यहाँ पे हमारा सिरप बॉयल होना स्टार्ट हो गया है। तो अब मैं इसमें डालूंगी आधा कप गर्म पानी। बिल्कुल उबलता हुआ गर्म पानी आपको यहाँ यूज़ करना है। एक साथ पानी नहीं डालेंगे। इस तरीके से हम एक एक चम्मच करके पानी डालते जाएंगे ताकि जो हमारा सिरप बॉयल हो रहा है उसकी बॉइलिंग प्रोसेस कम ना हो। ये बॉयल कंटिन्यूअसली होना चाहिए, तभी sharbat अच्छा बनेगा। सिरप कंटिन्यूअसली बॉयल होगा तभी sharbat में एक अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो मैं यहाँ पे आप देख रहे हो एक एक चम्मच करके पानी डाल रही हूँ और इसे चला रही हूँ। फ्लेम अभी भी है मीडियम हाई। इसी तरीके से मैं यहाँ पे ये टोटल आधा कप गर्म पानी डाल दूंगी। पानी मैंने डाल दिया है।
अब मैं इसमें डालूँगी एक कप चीनी। हमने एक कप पहले यूज़ करी है और जो एक कप चीनी हमने बचाई थी वो मैं अब डालूँगी। इसे भी अच्छे से मिला लूँगी। वापस से सिरप को हम बॉईल होने देंगे और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ खस एसेंस एक छोटा चम्मच, आधा छोटा चम्मच ग्रीन फूड कलर और छः से सात ड्रॉप केवड़ा एसेंस। देखिए, ज़्यादा केवड़ा एसेंस नहीं डालेंगे, नहीं तो शरबत का पूरा टेस्ट ख़राब हो जाएगा। छः से सात ड्रॉप इतनी शुगर के लिए काफ़ी है। ये देखिए, मैंने यहाँ पे छः से सात ड्रॉप केवड़ा एसेंस डाला, एक छोटा चम्मच खस एसेंस डाला और आधा छोटा चम्मच ग्रीन फूड कलर डाला। अब हमें क्या करना है, सिंपली इसे चलाते हुए बॉईल करना है ताकि चीनी इसमें अच्छे से घुल जाए और शरबत थोड़ा सा थिक हो जाए। चीनी घुलने के बाद सिर्फ हम इसे दो मिनट के लिए पकाएंगे। घड़ी देख के आपको दो मिनट के लिए चीनी घुलने के बाद इसे पकाना है, ज़्यादा देर नहीं पकाना। नहीं तो क्या होगा, जब आप इसे स्टोर करेंगे एयर टाइट बॉटल में और रखेंगे फ्रिज के अंदर तो ये जम जाएगा। और इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो बिल्कुल वही कंसिस्टेंसी आपको मिलेगी जो मार्केट में हम शरबत लेके आते हैं उसकी होती है। ये देखिए, चीनी यहाँ पे अच्छे से अब घुल चुकी है। तो अब मैं इसे दो मिनट के लिए और पकाऊंगी। दो मिनट हो गया है, आप देख सकते हैं। अब ये जो सिरप है थिक हो गया है, इसमें ये झाग सी फॉर्म हो रही है। ये पहचान है कि हमारा शरबत बनके तैयार है। अगर आप इसे अपने फिंगर में टच करेंगे ना तो आपको फील होगा कि आप ऑयल टच कर रहे हैं। बस उसी टाइम पे आपको फ्लेम को ऑफ कर देना है। फ्लेम को मैंने ऑफ किया है, इसे निकाल रही हूँ ग्लास में और इसे कम्प्लीटली ठंडा होने दूंगी। उसके बाद इसे एयर टाइट बॉटल में भर के मैं फ्रिज में स्टोर करूंगी। ठंडा होने के बाद पहले मैं आपको एक बार इसका टेक्सचर दिखाऊंगी। ये देखिए, हमारा खस सिरप बनके तैयार है। इसे बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है। देखा आपने कितना आसान था घर पे शरबत बनाना। बस कुछ बातों का ध्यान रखें। इसे जब आप स्टोर करें, यानी कि जब ये ठंडा हो जाए तो इसे तुरंत एयर टाइट बॉटल में भर दें। उसके बाद ही इसे आप स्टोर करें। अगर आप खुला रखेंगे तो क्या होगा, सारा एसेंस निकल जाएगा। देखिए, सिरप अब एक घंटे के बाद ठंडा हो चुका है। इसकी थिकनेस आप देख सकते हैं, बिल्कुल लग रहा है मार्केट से हम ये शरबत खरीद के आए हैं। वही टेक्सचर, वही थिकनेस और वही कलर। तो दोस्तों, रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और जो टिप्स मैंने आपको बताई हैं शरबत को बनाते टाइम उन सबको ध्यान से फॉलो करें। और हाँ, इसे स्टोर करें एयर टाइट बॉटल में, ओपन इसे ना रखें, नहीं तो सारा एसेंस उड़ जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।